किया आँग वाचिंग कुक स्मार्ट विद संजीव कपूर और अब बनाते हैं घशी और यह जो घशी है यह बढ़ी कमाल के डिश होती है क्योंकि यह थोड़ी स्पाइसी होती है हलकी से खटी होती है लेकिन बढ़ी मज़ेदार कोकुनट के साथ में बनती है और इसमें सबस कमाल का तो मसाले का फ्लेवर लाने के लिए यह काम करते हैं जरा सा तेल और इसमें कुछ मसाले हमने भूनने हैं तो यह मेरे पास में है धनिया धनिये के साथ में जीरा और कुछ काली मिर्च थोड़े सी इसके अंदर मेथी दाना इसके साथ साथ इसमें जरा लाल मिर्च भी चाहिए तो यह जो लाल मिर्च है यह इसके अंदर और अब खुश्बू बढ़िया सी आ रही है जादा नहीं होना चाहिए यह तो एक काम करते हैं जरा और तयारी कर लेते हैं और यह तयार चॉप किया हुआ और मसाला जो है उस पर भी नज़र रखें मसाले में गवल नहीं होनी चाहिए पता चला कि आप इधर बिजी हो गए और जो मसाला है वो जादा तयार हो गया मतलब जादा भुंग गया ना बिलकुल ठीक है ये जो हमने लिया है एक काम करते हैं इसको पीसना है हमने चलिए ये ले लिया और इसमें से जो फ्लेवर आना था ना वो तो आ गया अब बाकी काम बाकी काम में इसमें गार्लिक उसके साथ साथ इसमें सबसे जरूरी चीज ये लिजे ये क्या है नारियल यह नारियल ले लिया और नारियल ठेर सारा इसके अंदर और भी चीज़ें पढ़ाएंगे लेकिन उससे पहले एक काम करते हैं यह प्यास जो मने काटा है ना वो जरहा पकाना शुरू कर देते हैं तो यह ले लेते हैं तेल और यह घषची जो बना रहे हैं उसकी ये तयारी, इसके लिए ये तेल और ये तेल के अंदर ये कटा हुआ प्याज और ये जो ग्रेवी बनती है न ये थोड़ी सी गाड़ी बनती है और गाड़ा बनाने के लिए इसमें नारियल तो पड़ेगा ही लेकिन उसके साथ-साथ प्याज भी पड़ता है प्याज यहाँ पर भी पड़ा हुआ है लेकिन उसमें और प्याज डलेगा और वो प्याज अभी आप देखेंगे कैसे ये जो हम पेस्ट बना रहे हैं उसके अंदर भी ये प्याज पड़ेगा तो ये प्याज इसके अंदर और फिर इसमें हल्दी ये हल्दी उसके साथ साथ इमली का पल्प वही खट्टा बनाने के लिए ये इमली का पल्प और ये देखे इसके अंदर ये नमक और अब इसकी पेस्ट बढ़या से बनाने के लिए इसके अंदर पानी तो प्याज जड़ यह पेस तयार हो जाएं और देखिए क्या मज़ेदार यह रेसिपी तयार होगी यह ले लिया और फिर यह सारी चीजें इसके अंदर यह लीजे यह पिस गई हमारी पेस तयार नारियल के साथ में लाल मिर्ज भुनेव मसाले यह सारे इसके अंदर अचा कुछ लोग घसी वगयरा में पुड़ा मस्टर्ड सीज करी लीव्ज वो भी डालते हैं लेकिन यह जो है इसके अंदर वो कुछ नहीं लेकिन मसाले सारे हैं यह इस डिश का बन गया पेस और इसके साथ-साथ यह पानी इसके अंदर यह जो प्रवी चाहिए इसमें हमें ये ड्राइ डिश नहीं है तो ये ये लीजे ये ले लिया और फिर इसके अंदर ये लीजे क्या खुश्बू आ रही है बढ़िया सी इसके अंदर से हमारा जो देश है वो तीन तरफ से वो समुद्र से घिरा हुआ है और उसकी वज़े से वहां चीजें सब मिला कर अलग लग खाने मिलते हैं अब देखें कोस्ट में अगर वेस्टन कोस्ट में देखा जाए कौंकर में देखा जाए तो वहां पर नारियल भी बहुत मिलता है उसके साथ साथ फिश भी मिलती है तो नारियल और फिश को मिला के बहुत सारी चीजे बनाई तब जासकते हैं और हाँ उसके अंदर अगर कुछ मसाले मिला दिये जाएं कुछ मिर्च पगरा मिला दिये जाएं तो एक तम कमाल की डिश बनती है अब उसका नाम कुछ भी हो सकता है कभी-कभी थोड़ा सा मसाला इधर किया उधर किया एक डिश अलग बन गई अब घशी खानी है, आपने आमबो तिक खानी है या फिर बालचाओ खाना है डिश में, इंग्रीडेंस में बहुत ज़्यादा फरक नहीं होता कभी proportion में फरक होता है, कभी पकाने के तरीके में अब ये जब हमने mix कर लिया, ये गरम होनी शुरू हो गई और ये हम बना रहे हैं प्राउन घशी तो इसके अंदर ये जो प्राउन है, ये साफ किये हुए प्राउन ये इसके अंदर ये लिए और ये प्राउन डाल कर बस इससे थोड़ी देर तक पकाना है ताकि ये जो प्राउन है ये पक जाएं इसको ओवर कुक नहीं करना है ग्रेवी बहुत जादा थिन नहीं करनी है और फिर उसके बाद में इसका जो मजा है वो आप देखिए जिस तरह से ये इसके अंदर सब खुश्बू मुझे आ रही है प्राउन पूरी तरह से पक चुके हैं ग्रेवी एकदम गरम हो चुकी है मुझे नहीं लगता कि ये बनने के बाद में ये किसी भी हालत से बचेंगे प्राउन्स और ये देखे इसमें मैंने का था ना कि ग्रेवी है लेकिन इसमें हमने इसको एकदम रनी ग्रेवी नहीं बनाना थिक ग्रेवी बनाना है प्राउन्स को जादा नहीं पगाना है और ये कहते कहते कि प्राउन्स को जादा नहीं पगाना है इसको बंद कर देते हैं ताकि इसका मज़ा लिया जा सके इन प्राउन्स का प्राउन्स घशी का और इसे बस इसी तरह से गरमा गरम परोसिए और मज़ा लीजिए क्योंकि क्र प्रॉन घसी बनाने के लिए एक नॉन्स्टिक पैन में एक बड़ा चमच तेल करम करें उसमें साबुद धनिया जीरा काले मिर्च और मेथी दाना डालकर खुश्बू आने तक भून ले सुखी लाल मिर्च डाले आज बुझा दे और समान तापमान तक ठंडा होने दे बचा साब तेल इक दूसरे नॉन्स्टिक पैन में करम करें उसमें प्यास डालकर उसका रंग बदलने तक भूने मसाले को एक मिकसर जार में डाले लहसून और कसानारियल डाले बचे प्यास के चारट उक्ड़े करके मिकसर जार में डाले फिर हल्दी पावडर इमली कापल नमक और आधा का पानी डाल कर बारीक पीसे, पीसे बेस्ट को पैन में डाले, फिर आधा का पानी डाल कर अच्छी तरह मिलाए, प्रॉंज डाल कर अच्छी तरह मिलाए और पकाए जब तक प्रॉंज पक जाए, इसे अब सभवीं भूल में डाल कर तुरंत परोसे. झाल झाल